इस कार्यक्रम के प्रायोजक हैं अनन्या सीड्स।
बुलंद जीत से पहले एक कच्ची हार ज़रूरी है, फैसला मजबूत और सफ़र में रफ्तार ज़रूरी है। मिल ही जाना है यकीनन मुकाम एक दिन, सफलता पाने के लिए खुद पर एतबार ज़रूरी है। नमस्ते दोस्तों, Green TV के आज के इस वीडियो में मैं स्मिता सिंह फिर सुनाऊंगी आपको एक और सफल किसान की कहानी। लेकिन उससे पहले आपसे एक बात कहना चाहूँगी कि काम कोई भी हो, छोटा या बड़ा नहीं होता। बस उस काम को सफल बनाने के लिए ज़रूरी है कि आप उसे लगन से करें और अपने काम की पहले आप खुद कद्र करें, फिर सामने वाला भी आपकी सफलता को देखकर सलाम करने को मजबूर हो ही जाएगा। कुछ ऐसे ही ख्यालात हैं Mohar Sahu के, तभी तो सफल किसानों की लिस्ट में आज जुड़ गया है इनका भी नाम। झारखंड के रांची से हैं Mohar Sahu, व्यवसाय करते हैं सूकर पालन का और सालाना टर्नओवर है 1 करोड़ से भी ज़्यादा। ऐसा नहीं है कि Mohar Sahu कोई पुश्तैनी रईस हैं या पिता के पैसे से उन्होंने पूरा कारोबार खड़ा किया है, बल्कि करोड़ों के जिस मुकाम पर आज मोहर पहुंचे हैं उसकी पाई पाई उन्होंने खुद जोड़कर ये मंजिल पाई है। मोहर के पिता रिक्शा चलाते थे और दिन भर जी तोड़ मेहनत करने के बाद बस इतना कमा पाते थे कि चारों बच्चों का वो पेट भर पाएँ। पढ़ाई लिखाई का तो ख्याल भी नहीं आता था। यही वजह थी कि मोहर सिर्फ तब तक पढ़ पाए जब तक सरकारी स्कूल में मुफ्त उन्हें शिक्षा मिलती रही। पढ़ाई पर खर्च का बोझ बढ़ता दिखा तो मोहर ने 7वीं के बाद स्कूल छोड़ दिया और पिता का हाथ बटाने के इरादे से बड़े भाई के साथ उन्होंने मजदूरी करने का फैसला किया। 12 साल की नन्ही उम्र में मोहर ने जूट के भारी बोरों का बोझ ढोया, मजदूरी की। दिन की थकान और मजदूरी के दर्द में रातों की नींद गंवाई, लेकिन हताश नहीं हुए। 6 महीने मजदूरी करने के बाद मोहर की रिक्शा सुपरवाइज़र की नौकरी लगी। 80 के दशक में उस नौकरी से उन्हें 75 रुपये महीने तनख्वाह मिलती थी। तनख्वाह में सालाना 30 रुपये का इजाफा भी हो जाता था। कुछ साल बाद 1984 में उनकी शादी हो गई। अपने परिवार के अच्छे भविष्य की आस में उन्होंने रिक्शा सुपरवाइज़र की नौकरी छोड़कर एक बर्तन की दुकान में सेल्समैन की नौकरी पकड़ ली, जहां उन्हें महीने का 400 रुपया मिलता था। लेकिन मोहर को और बेहतर की तलाश थी और क्योंकि ससुराल पक्ष सुकर पालन करता था, सो इन्हें भी बिजनेस का आइडिया सूझा और साल 1987 में सेल्समैन की नौकरी छोड़कर सुकर पालन का व्यवसाय शुरू करने का इन्होंने फैसला किया।
कुछ सलाह मिली ससुराल वालों से और कुछ सलाह मिली Birsa agriculture university veterinary department के डीन डॉक्टर संत कुमार से। जानकारों की सलाह मशविरा लेकर मोहर ने सूकर पालन शुरू करने से पहले इसकी ट्रेनिंग ली। इस दौरान वो घर खर्च निकालने के लिए रिक्शा चलाते रहे ताकि काम चल सके, घर का खर्च निकल सके। ट्रेनिंग पूरी करके मोहर ने बचत के पैसों से 10 छोटे सुअर खरीदे और घर के पिछवाड़े 700 स्क्वायर फीट की ज़मीन पर शुरू कर दिया सूकर पालन। सुअरों के चारे के लिए मोहर शहर के होटलों से जूठन इकट्ठी कर लाते थे। इस तरह चारा भी उन्हें फ्री में मिल जाता था। पाल पोस कर इन 10 सुअरों को मोहर ने 10,000 रुपए में बेचा, जो कि मोहर के लिए काफ़ी बड़ी रकम थी। मोहर की हैरानी भी जायज़ थी, क्योंकि चंद रुपयों के लिए बचपन से जवानी तक उन्होंने दिन भर हाड़ तोड़ मेहनत की थी। थकान में रातों को सोए नहीं थे। ऐसे में बिना किसी खर्च के अगर घर के व्यवसाय में 10,000 मिल जाएं तो खुशी और ताज्जुब दोनों वाजिब हैं। खैर, इस शुरुआत से मोहर को ये समझ आ गया था कि उन्होंने जो राह पकड़ी है वो एकदम सही है और बेहतर मुकाम तक उन्हें ज़रूर लेकर जाएगी। उन्होंने व्यवसाय में और पैसा लगाया और 2 साल में ही उनके पास 40 से ज़्यादा सुअर हो गए और 90 का दशक आते आते मोहर का सालाना टर्नओवर हो गया 1 लाख के पार। साल 2000 में 10 लाख और साल 2017 आते आते 1 करोड़ के पार उनका टर्नओवर हो गया। लेकिन करोड़पति होने के बाद आज भी उनका व्यवसाय सूकर पालन ही है। आज Mohar Sahu की पहचान सफल सूकर पालक की है। सूकर पालक के सफल व्यवसाय के लिए मोहर को झारखंड के मुख्यमंत्री मधु कोड़ा और अर्जुन मुंडे से सम्मान भी मिल चुका है। सूकर पालन से करोड़ों की कमाई करने वाले मोहर आज दूसरों को भी सूकर पालन के लिए ट्रेनिंग दे रहे हैं। सूकर पालन के 3 दशक के अनुभव ने उन्हें करोड़पति के साथ साथ एक सफल व्यक्तित्व और बेहतर प्रशिक्षक भी बनाया है। उम्मीद करते हैं दोस्तों कि Mohar Sahu की कहानी आपके लिए भी प्रेरणा बनेगी। और जाते जाते एक बात आपसे ज़रूर कहना चाहूँगी कि इंसान छोटा या बड़ा काम से नहीं होता, सोच और भाव से होता है। इसलिए हर व्यवसाय की कद्र करिए, सम्मान भरी नज़र से देखिए हर उस इंसान को जो पूरी ईमानदारी से अपने काम को सफलता तक पहुंचाता है। यकीनन ये सोच आपको भी एक सफल इंसान बनाएगी। आज के लिए बस इतना ही, मुझे दीजिए इजाज़त, नमस्कार।
देखिए Green TV YouTube पर भी, बस सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं।